कहानी है एक छोटे से गाउं की जहां एक परिवार में एक बच्चा अपनी पिता के साथ रहता था बच्चे का नाम राजू था जिसे पढ़ाई में बहुत दोचस्पी थी उसके पिता जी की एक चाई की दुकान थी पढ़ाई के साथ साहर राजू अपने पिता के भी मदद करता था राजू के पिता को उसका स्कूल जाना, पढ़ाई करना पसंद नहीं था क्योंकि उसके गाउवाले नहीं चाहते थे कि वो स्कूल जाए इसी बाद से राजू को बहुत तक्रीफ होती थी पर वो फिर भी हर रोज कूल जाता था और एक दिन कर दो मुझा कुल फिर बालता में So अरे ओ कन्वा पैस्वा कब देगा रहे हैं कुछ और दिन का महलत चाहिए मालिक हुद बुडबक कोई महलत नहीं मिलेगा अरे ससुरी बटवा को दुकान में लगाता तो कुछ ज्यादा पैसा कमा लेता पला के प्रोफेसर बनाएगा का जी मालिक नहीं मालिक काज जी मालिक नहीं मालिक लगा के रखा है जाए फिलाओ पापा मैं त्रह लगिजाता हूं आरे सब्ची खंढंड़ मुछंट झाल झाल